बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं 25 जून 2022 का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात पंचांग की। 25 जून 2022 दिन शनिवार, आषाढ़ मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, द्वादशी तिथि है। भरणी नक्षत्र रहेगा सुबह दस बजकर चौबीस मिनट तक, फिर कृतिका नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा मेष राशि में रहेंगे शाम को पाँच बजकर तीन मिनट तक, फिर वृष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। भगवान सूर्य मिथुन राशि में विराजमान हैं। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक। जो भी शुभ काम करना है अभिजीत मुहूर्त में करिएगा तो कार्यों में सफलता प्राप्ति की संभावना ज़्यादा रहेगी। राहु काल का समय है सुबह आठ बजकर चौवन मिनट से सुबह दस बजकर उनतालीस मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी महत्वपूर्ण कार्य ना करें। दिशा शूल है पूर्व दिशा, तो पूर्व दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए शुरू करते हैं राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले अपनी वाणी का प्रयोग आज सोच समझ कर करें। क्रोध पर नियंत्रण रखें। आपके रुके हुए काम पूरे होंगे। शुभ रंग मरून। उपाय, देसी गाय को रोटी खिलाएं। वृष राशि, अचानक धन लाभ का योग है। परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। पुराने संबंधों में नई जान आएगी। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी मंदिर में एक तुलसी का पौधा दान करें। मिथुन राशि, परिवार से सहयोग प्राप्त होगा। व्यापार में लाभ मिलेगा। धन प्राप्ति के अवसर प्राप्त होंगे। शुभ रंग नीला। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। कर्क राशि, आपके काम की तारीफ होगी। धन की प्राप्ति का योग है। भाग्य का साथ मिलेगा। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को एक किलो आटा दान करें। सिंह राशि, काम को लेकर व्यस्त रहेंगे। आपके दोस्त आपकी मदद करेंगे। रुका हुआ पैसा प्राप्त होगा। शुभ रंग केसरिया। उपाय, हनुमान जी की आरती करें। कन्या राशि, यात्रा के योग बन रहे हैं। काम में चुनौतियां आएंगी। साहस के साथ सामना करेंगे। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी मंदिर में बिजली का बल्ब दान करें। तुला राशि, जीवन साथी से संबंधों में मधुरता बढ़ेगी। आपको उन्नति के रास्ते प्राप्त होंगे। अपने खर्चों को कंट्रोल में रखना होगा। शुभ रंग क्रीम। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें।
वृश्चिक राशि, किसी से मतभेद हो सकता है। बहुत दिनों से अटका हुआ काम पूरा होगा। उधार पैसे किसी को ना दें। शुभ रंग लाल। उपाय, किसी मंदिर में एक किलो गुड़ दान करें। धनु राशि, आलस्य से बचना होगा। परिवार में चल रहे मतभेद दूर होंगे। व्यापार में तरक्की के अवसर मिलेंगे। शुभ रंग केसरिया। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। मकर राशि, नए लोगों से मुलाकात होगी। समाज में सम्मान बढ़ेगा। धन के लेन देन में सावधानी बरतना होगा। शुभ रंग सफेद। उपाय, गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करें। कुंभ राशि, आपकी नेतृत्व क्षमता और बढ़ेगी। कामकाज में सफलता मिलेगी। परिवार के साथ वक्त बीतेगा। शुभ रंग नीला। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। मीन राशि, एक्टिव होकर काम करने का दिन है। किसी काम को टाले नहीं। मित्रों की मदद आपको प्राप्त होगी। शुभ रंग आसमानी। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन बहुत शुभ हो। नमस्कार।